मैडम बहुत सारी सरकारी श्कूल होते हैं बुरा मतमाना बहुत सारी टीचर्स भी होती हैं अब वो अतना इंट्रेस्ट नहीं दिखाती बच्चों को पढ़ाने में आप बुरा मतमाना देखो मैं फरीदवाद में मैं विजिट करता हूँ बहुत सारी पेरेंट्स की शिकायत आती है कि वहाँ पर उस तरह से बच्चों पर ध्यान नहीं दिया जाता जिस तरह से देना चाहिए बहुत बहुत बढ़ाई हो मैडम क्या नामे आपका मेरा नाम निरुपमा शर्मा है कह रहती हैं आप सर मैं फरीदाबाद में रहती हूँ फरीदाबाद सेक्टर 46 की मेरी वासी हूँ और मैं MCD स्कूल में पढ़ाती हूँ और MCD स्कूल में बहुत साल हो गए है मुझे पढ़ाते वे 16-17 साल हो गए है तो बस मेरी कोशिश यह है कि जो एक image है कि MCD स्कूल में पढ़ाई इस तरीके से होती है, ऐसे होती है, एक थोड़ा सा lower एक image के तरीके से हम देखते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है, आप मेरी classroom के example को देखेंगे, ऐसे कई classrooms हैं जहां पर ये सब चीज़े हो रही है, हमारे वर भागने mission बुनियाद जैसी कुछ इस तरीके के initiatives लिये हैं, इतना infrastructural और इस तरीके से support किया है, मतलब resources से और motivation से और other content related resources वो सब provide करके, कि जो education का जो एक scenario है, वो बहुत बदल गया है और बहुत बहतरी की तरफ है, इसका एक example आप मेरी classroom से ले सकेंगे. ने तो दिल्ली सरकार ने कुछ survey किया होगा, कुछ ने कुछ research किया होगा, तब ही आपका नाम निकल के सामने आया होगा, तो क्या-क्या parameters उन्होंने लिये थे, क्या school का survey किया था, बच्चों से बाचीत की थी, parents से बाचीत की थी, किस आधार पे आपको ये award मिला, और क्या award ये state teachers award है, दिल्ली state teachers award, इसमें दिल्ली में जितने भी schools हैं, सरकारी या private, सरकारी भी अगर aided school भी हैं वो, तो हर तरीके के schools जो हैं, इनका आपस में इस तरीके से teachers का, principals का competition था, और बहुत सारे parameters रखे थे, for example, जैसे उन्होंने पूछा था कि आपकी success stories बताईए, अपनी classroom में आप क्या different initiatives लेते हैं, वो बताईए, कुछ इस तरीके के platforms बताईए, जहां पे अपने कोई research papers या lectures जो हैं, वो लिये हूँ, एक question इस पे भी था, कि आप, अगर आपने कोई book में अपना आपका नाम है, या book published की है, तो वो बताईए, आप national level पे किस तरीके से contribute करते हैं, सोसाइटल लेवल पे आप किस तरीके से contribute करते हैं, पेरेंट्स से आपके क्या relationship हैं, आप पेरेंट्स को कैसे school में involved करते हैं, और कैसे बच्चों को community की तरफ लेकर जाते हैं, ताकि बच्चे जो हैं community को contribute कर सकें, तो ये सारे initiatives को उन्होंने पूछा था और ये सब questions को मिला क कि इनी सब के आधार पर जो है, उन्होंने चायान किया हमारी प्रिंसिपल माम है, क्योंकि प्रिंसिपल माम को भी award मिला है, तो पूरे school का भी विजट हुआ था, इट वोस नोट जिस वान क्लास, बट इट वोस दो होल स्कूल, तो माम का management कैसा है, और किस तरीके से सारी classes मे teaching learning processes चल रही है, और इसके अलावा, teaching learning के अलावा भी जो co-curricular है, या जो विभाग से हमारे जितने भी initiatives हैं, उनको कितना successfully ma'am implement कर पा रही है, ये सारी चीज़ों को उन्होंने observe किया था, तो हमारी ma'am को भी जो है, निगम पुरसकार मिला है, तो क्या award आपको मिला, अपना मेरा नाम अलका चुग है, और मैं यहां पर प्रधानाचारे के पदपर कारे रहत हूं, मुझे इस समय कॉर्परेशन एवार्ड मिला है, बेस्ट प्रिंसिपल का, बधाई हो, थैंक्यू सो मच, कब से पढ़ा रही हैं आप, सर मेरा 35 यह का experience है, और मैं as a principal तो मुझे 7 साल ह का बादाचाई है, इसमें male female दोनों पढ़ते हैं या सिर्प लड़किया पढ़ते हैं, only girls का स्कूल है, only girls, morning shift में girls रहते हैं, evening shift में boys रहते हैं, और यह हमारा department, वाप ही प्रिंसिपल दोनों हैं, boys की और, boys की अलग है, वो अलग है, मैं morning shift में रहती हूं, वो evening shift में रहते है हम पूरी कोशिश करते हैं स्कूल हमारा काफी अच्छा है और हम तो एक अपनी 26 उदारने पे लगए हुएं कि जो परीदाबाद से आते हैं जी तो बहुत सारे लोग यहां पर फरीदाबाद से पढ़ाते हैं जी यह बॉर्डर का स्कूल है न तो बॉर्डर के स्कूल में मैक पूर्डर के स्कूल होते हैं बुरा मतमाना बहुत सारी टीचर्स भी होती है अब वो जो है उतना इंट्रेस्ट जो है नहीं दिखाती बच्चों को पढ़ाने में आप बुरा मतमाना देखो मैं फरीदाबाद में मैं विजिट करता हूँ बहुत सारे पैरेंट्स की शिकाय कि वहाँ पर उस तरह से बच्चों पर ध्यान नहीं दिया जाता जिस तरह से देना चाहिए देखिए जैसे प्राइबेट स्कूल है वहाँ भी वही टीचर्स होती है एक ही टीचर होती है बार बार पढ़ाती है लेकिन वो जो है डिसिप्लीन को मेंटें रखती है और बच् सर है ग्यानेश भारती जी उसका जो हमारे अपने डीडी है संजे गोयल जी इसका हमारे स्कूल इंस्पेक्टर है ऑंपरकाश मीना जी यह एक है के लिए हमारे से पॉसिबल नहीं है यह वहाँ से हमारी गाइड्लाइन्स चलती ही आ रही है और वह बहुत अच्छी हमारे ए आप पो चैलेंज करी नहीं सकते इस समय यह हमारे जो M.C.D. के स्कूल भी है ना इस समय एक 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 जामपल है ठीक है हमारे पास लोवर क्लास फैमिलीज के बच्चे आते हैं लोवर मिडल क्लास के बच्चे आते हैं लेकिन अगर आपके पप्लिक स्कूल को पूरी टकर देने पर तयार है चलो बहुत अच्छी बात है देखिए अगर सरकारी स्कूलों में अच्छी पढ़ाई होती है जो पेरेंट्स हैं जो बच्चे हैं उनका एक तरह से होसला भी बढ़ता है अधरवाई जो फेड़ अप रहते हैं कि बढ़ाई तो होती है हम क्या करें कैसे करें हमारी पूरी कोशिश है हम तो अपनी चवी बदलने की तरफ बहुत समय से प्रयास रहते हैं हम अपनी चवी बदल चुके हैं और यह परसेप्शन्स की तो कई चैन है आपकी हाँ कई चैन है उपर से लिए पूरा एक वीक लॉंग हमारा सेशन्स रहे वहाँ पर हमने पूरा एक वीक का ट्रेनिंग प्रोग्राम लिया बहुत कुछ सीख कर आया हैं और इंप्लिमेंट भी कर रहे हैं बच्चों के साथ में कोशिश पूरी है हमारे अपर लीडर्स ने जैसे अपने विकास्ति पार्टी जी है या वो इतने इतना जादा इंटरेस्ट लेते हैं ना जबसे वह आया आज तक हमने कोई ऐसे डिरेक्टर नी देखे जिनों ने एजुकेशन को इतना सीरियस्ली लिया कि उनका और कोई काम ही नहीं है वो हम कि बच्चे को हम अलगसम सलेवस नहीं बढ़ा रहे हिस समय हम हर बच्चे की बेस को मजबूत कर रहे हैं ताकि वह कुछ भी पढ़ने के लिए तैयार है पिरा और इस सब माइन डेवलप हो गया तो अपने आप ही पढ़ लेगा है और यह सब हमारे पूरी गाइड लाइन जो है ना हमारे उपर हेड ऑफिस से ही आती है वो पूरा हमें एक स्ट्रक्चर दे रहे हैं पढ़ाते हम भी हैं और अच्छा ही बढ़ा रहे थे पहले भी लेकिन अब एक स्ट्रीम लाइन चीजे मिल रही है कि हाँ इस तरह से पढ़ाना है वरक्शीट समय मिलती हैं बच् सिस्टम मिल गया आपको सिस्टम के तहट आगे बढ़ रहे हैं बहुत यह बच्छे देखु कि